आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं नवनीत चौबे। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। नीट परीक्षा में ग्रेस अंक पाए पंद्रह अभ्यर्थियों की तेईस जून को होगी दोबारा परीक्षा। प्रदेश में पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा की हुई शुरुआत। मुख्यमंत्री ने भोपाल में एयर टैक्सी को दिखाई हरी झंडी। जलगंगा संवर्धन अभियान के तहत प्रदेश में लगातार कार्यक्रमों का आयोजन जारी और 21 जून को होने वाले अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के लिए प्रदेश के जिलों में तैयारियाँ शुरू। अब समाचार विस्तार से। मेडिकल प्रवेश परीक्षा नीट यूजी में शामिल हुए उन सभी एक अभ्यर्थियों की दोबारा परीक्षा 23 जून को होगी, जिन्हें परीक्षा में ग्रेस या पूरक अंक मिले थे। आज जारी एक अधिसूचना में राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी एनटीए ने कहा है कि वह शीघ्र ही एक सार्वजनिक सूचना जारी करेगी और इन उम्मीदवारों से ईमेल के माध्यम से भी संपर्क करेगी ताकि यह सुनिश्चित हो सके कि उन्हें आधिकारिक सूचना प्राप्त हो। एनटीए ने कहा है कि दोबारा परीक्षा का निर्णय एनटीए की उच्चाधिकार प्राप्त समिति की रिपोर्ट पर उच्चतम न्यायालय की टिप्पणी के अनुसार लिया गया है। सभी एक छात्रों को दिए गए अनुग्रह या पूरक अंक वापस ले लिए गए हैं। इस बीच केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने नीट यूजी परीक्षा के पेपर कथित तौर पर लीक होने की बात से इनकार किया है। उन्होंने इस बात पर ज़ोर दिया कि नीट परीक्षा में कोई भ्रष्टाचार नहीं है। आज नईदिल्ली में संवाददाताओं से बातचीत करते हुए श्री प्रधान ने नीट मुद्दे पर उच्चतम न्यायालय के फैसले का स्वागत किया। नीट परीक्षा में कथित विसंगतियों पर श्री प्रधान ने कहा कि परीक्षा में गड़बड़ी पैदा करने के लिए जिम्मेदार लोगों पर कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने छात्रों और अभिभावकों को आश्वासन दिया कि केंद्र उन्हें न्याय दिलाने के लिए प्रतिबद्ध है। प्रदेश में पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा शुरू हो गई है। भोपाल के राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय विमानतल से आज मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने हरी झंडी दिखाकर इस सेवा की पहली एयर टैक्सी को रवाना किया। इसी के साथ भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, रीवा, खजुराहो और सिंगरौली एक दूसरे से सीधे जुड़ गए। इन शहरों के बीच छह सीटर दो एयर टैक्सी संचालित होगी। इस वायु सेवा के शुरू होने से भोपाल से इंदौर का सफ़र पचपन मिनट में पूरा हो जाएगा। शुरुआती तीस दिन तक किराए में पचास फ़ीसदी डिस्काउंट भी मिलेगा। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा संचालन के शुभारंभ अवसर पर भोपाल एयरपोर्ट स्थित सेवा का टिकट बुकिंग काउंटर का भी शुभारंभ किया तथा यात्रियों को बोर्डिंग पास प्रदान किए। मुख्यमंत्री डॉक्टर यादव ने कहा कि पीएम श्री पर्यटन वायु सेवा से प्रदेश में पर्यटन के साथ साथ उद्योग, व्यापार, शिक्षा और चिकित्सा क्षेत्र को भी लाभ होगा। प्रदेश में बढ़ रही एयर कनेक्टिविटी की सौगात सभी सेक्टरों को मिलेगी और प्रदेश के विकास को नए आयाम मिलेंगे। जबलपुर में डुमना एयरपोर्ट पर पहली उड़ान भोपाल से पहुँचने पर फ़्लाइट का वाटर कैनन से स्वागत किया गया। लोक निर्माण मंत्री राकेश सिंह ने फ़्लाइट को हरी झंडी दिखाकर वहाँ से रीवा रवाना किया। इसके बाद रीवा पहुँचने पर डिप्टी सीएम राजेंद्र शुक्ल ने इसे हरी झंडी दिखाकर सिंगरौली रवाना किया।
एक जुलाई से देश में तीन नए आपराधिक कानून लागू होने जा रहे हैं। इन कानूनों के बारे में प्रदेश में लगातार प्रशिक्षण देकर पुलिस विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों को जानकारी दी जा रही है। मलय जैन, एआईजी पुलिस प्रशिक्षण उपनिदेशक पुलिस अकादमी भोपाल ने आकाशवाणी को बताया कि इस विषय में पिछले तीन माह से प्रशिक्षण दिया जा रहा है।
आज के परिप्रेक्ष्य, आज की आवश्यकताओं को देखते हुए तीन अलग अलग नवीन आपराधिक अधिनियम तैयार किए गए हैं, जो कि भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम। ये तीन एक्ट्स हैं जो कि 25 दिसंबर 2023 को इनका एनेक्टमेंट हुआ था और ये अब जो है 1 जुलाई 2024 से लागू होने के लिए जा रहे हैं। हम लोगों का अभी सबसे महत्वपूर्ण काम जो है वो ट्रेनिंग देने का है, क्योंकि हमारा लगभग सवा लाख से अधिक का जो पुलिस बल है उसको हमें पूरा प्रशिक्षण देना है। तो हम लगातार इसमें पिछले लगभग तीन माह से प्रशिक्षण जारी रखे हुए और अभी की स्थिति में हम लोग पचास हजार से ज्यादा अधिकारियों कर्मचारियों को हम इसमें तीनों लॉज के संबंध में ट्रेनिंग दे चुके हैं।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, फेसबुक और एक्स प्लेटफॉर्म पर A I R news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot I N पर या news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
समाचारों में एक बार फिर आपका स्वागत है। जल गंगा संवर्धन अभियान के तहत ग्वालियर ज़िले के गांव-गांव में जल संरचनाओं का जीर्णोद्धार कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। जनपद पंचायत मुरार की ग्राम पंचायत देली के अंतर्गत सिकरोदा फुटकर तालाब का गहरीकरण, ग्राम दुगनावली में चेक डैम निर्माण और जनपद पंचायत भीतरवार के ग्राम मोहनगढ़ के शांति धाम के पास जल संरचना के समीप घाट बनाने का कार्य किया जा रहा है। सीहोर में आज पंचायत एवं ग्रामीण विकास तथा श्रम मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल और राजस्व मंत्री करण सिंह वर्मा ने इछावर विधानसभा के बमुलिया गाँव पहुंचकर कोलांस नदी के उद्गम स्थल के गहरीकरण कार्य का भूमि पूजन कर पौधारोपण किया। इस मौके पर श्री पटेल ने कहा कि सीहोर की कोलांस नदी भोपाल के बड़े तालाब को भरने वाली इकलौती नदी है। इस नदी के किनारे हर एक व्यक्ति को एक पौधा अवश्य लगाना चाहिए। नीमच में कलेक्टर दिनेश जैन ने आज उपखंड मनासा में अभियान के तहत किए जा रहे तालाब गहरीकरण, तालाबों की पाल की पिचिंग के कार्य, बावड़ियों के गहरीकरण व नदियों व स्टॉप डैम के गहरीकरण कार्यों का मौके पर निरीक्षण कर जायजा लिया। अभियान के तहत सिंगरौली ज़िले में बहने वाली कंचन और मयार नदी की सफ़ाई की जा रही है। ग्रामीण क्षेत्रों में चार हज़ार से अधिक जल संरचनाओं की पूर्णता के लिए कार्य किए गए हैं। इस अभियान में राज्य मंत्री पंचायत एवं ग्रामीण विकास राधा सिंह और अन्य जनप्रतिनिधि भी हिस्सा ले रहे हैं।
जम्मू कश्मीर के कठुआ में आतंकवादी हमले में शहीद कबीरदास की पार्थिव देह आज छिंदवाड़ा के बिछुआ तहसील के पैतृक गाँव पुलपुल डोह पहुँची, जहाँ राजकीय सम्मान के साथ उनका अंतिम संस्कार किया गया। सांसद विवेक बंटी साहू और पीएचई मंत्री संपतिया उइके, कलेक्टर शीलेन्द्र सिंह, एसपी मनीष खत्री और कई अन्य अधिकारी भी अंतिम संस्कार में शामिल हुए। सभी ने नम आँखों से शहीद को विदाई दी। पैंतीस वर्षीय कबीरदास 2011 में सीआरपीएफ में भर्ती हुए थे। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव के प्रयास से टीकमगढ़ शहर की पेयजल व्यवस्था के समाधान के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ललितपुर के जमरार बाँध से वन एमसीएम जल प्रदाय किए जाने पर सहमत हो गई है। मुख्यमंत्री ने टीकमगढ़ में सुचारू पेयजल प्रदाय सुनिश्चित करने के लिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री को पत्र लिखा था। मुख्यमंत्री ने पत्र में उल्लेख किया था कि टीकमगढ़ नगर में जलापूर्ति जामनी नदी से की जाती है। गर्मियों में नदी में पानी का प्रवाह कम हो जाने से तथा अप स्ट्रीम में बाँध के निर्माण के कारण पेयजल संकट की स्थिति उत्पन्न हो रही है। उन्होंने अनुरोध किया था कि जमरार बाँध से एक एमसीएम पानी प्रदाय किया जाए। इस पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने संज्ञान लेकर सहमति दे दी है। 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाएगा। इस दिन बड़ी संख्या में लोग एक दूसरे को योग करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। इसको लेकर शिवपुरी में तैयारियाँ ज़ोर शोर से जारी हैं। शिवपुरी के मंगलम योग केंद्र पर बच्चों के अलावा वरिष्ठजन भी योग की प्रैक्टिस कर रहे हैं। केंद्र पर प्रतिदिन सुबह और शाम को योग क्लासेस लगाई जा रही हैं, जिसमें बड़ी संख्या में लोग आ रहे हैं। प्रदेश के अन्य जिलों में भी योग दिवस को लेकर तैयारियाँ जारी हैं। नर्मदापुरम ज़िले में सेठानी घाट सहित अन्य जगहों पर योग के कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे। सेठानी घाट पर हमेशा की तरह भव्य योग का कार्यक्रम होगा। इस संबंध में कलेक्टर ने निर्देश दिए हैं कि सेठानी घाट पर आयोजित होने वाले कार्यक्रम में आम जनता की सहभागिता सुनिश्चित की जाए। विश्व सिकल सेल दिवस 19 जून को मनाया जाएगा। इस अवसर पर राज्य स्तरीय कार्यक्रम डिंडोरी में आयोजित होगा। उपराष्ट्रपति के विशिष्ट आतिथ्य में होने वाले इस कार्यक्रम की तैयारियों के संबंध में राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा बैठक में कई निर्देश दिए। राज्यपाल श्री पटेल ने कहा कि प्रदेश भर में विशेषकर जनजाति बाहुल्य जिलों में भी कार्यक्रम आयोजित करें। इसमें शिविर, सिकल सेल जाँच, उपचार, मैरिज काउंसलिंग, जीवनचर्या परामर्श, औषधि वितरण, कार्ड वितरण आदि की समस्त व्यवस्था की जाए। राज्यपाल ने सिकल सेल पोर्टल की विस्तृत समीक्षा भी की। उन्होंने जिलेवार समीक्षा करते हुए कहा कि स्क्रीनिंग का कार्य गंभीरता से करें। श्री पटेल ने कहा कि सिकल सेल जाँच और वितरण कार्ड का 19 जून तक अधिक से अधिक वितरण करने का प्रयास करें। राज्यपाल ने बैठक में राष्ट्रीय क्षय उन्मूलन कार्यक्रम की भी समीक्षा की। अब कुछ समाचार संक्षेप में। देवास में जिला विधिक सेवा प्राधिकरण विधिक जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। शिविर में बच्चों को शैक्षणिक, स्वास्थ्य एवं अन्य कानूनी अधिकारों से संबंधित विषयों पर जागरूक किया गया। और अशोकनगर में खरीफ सीज़न 2024 के लिए किसानों द्वारा उर्वरकों का अग्रिम उठाव किया जा रहा है। कृषि उपसंचालक ने किसानों से मक्का, सोयाबीन एवं धान की बुवाई हेतु डीएपी के विकल्प के रूप में एनपीके उर्वरक का उपयोग करने की सलाह दी है। इस बुलेटिन में बस इतना ही। नमस्कार।